दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Drupal Module Development के एक और वीडियो में। तो हम यहाँ पर देख रहे थे कि कंट्रोलर से हम लोग जेसन रिस्पॉन्स या प्लेन टेक्स्ट रिस्पॉन्स किस तरीके से रिटर्न कर सकते हैं। तो हम लोगों ने देख लिया था कि हमको जेसन रिस्पॉन्स रिटर्न करना है तो हम लोग किस तरीके से रिटर्न कर सकते हैं। आज हमको देखना है कि अगर हमको मान लीजिए यहाँ पे कि return HTML without a theme, मतलब हमको केवल HTML return करना है, थीम को हमको यहाँ पर रिटर्न जो है वो नहीं करना है, तो हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं। तो ये आ, मेरी एप्लीकेशन है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ क्योंकि मैंने अभी सर्वर ऑन किया है। तो यहाँ पे मैं आ, जो कंट्रोलर जो कंट्रोलर अभी तक हम यूज करते आ रहे थे टीएमडी वाला, डीएमडी एग्जाम्पल, हम यही कंट्रोलर यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो ये जो कोड था ये जेसन के लिए है, इस कोड को मैं कमेंट कर देता हूं और यहां से हम लोग नीचे जो है वो ये जो कोड है, ताकि कोड जब आपके पास जाएगा तो आपके पास पूरा डेटा यहाँ पर रहेगा। ठीक है, अभी यहां मैं क्या करता हूं, अभी आ गई है कुछ एरर, तो जो एरर है वो इस कोड के वजह से आ रही है क्योंकि यहाँ रिस्पॉन्स उसको नहीं मिल रहा है शायद, इसलिए एरर आ रही है। तो हम देखते हैं कि अगर हमको यहाँ पर हमको return HTML without a theme करना है तो किस तरीके से हम लोग यूज करेंगे। तो उसके लिए हमको यूज स्टेटमेंट चाहिए HTML response. तो मैं पहले इस यूज स्टेटमेंट को लिख देता हूं और ये बाकी जो यूज स्टेटमेंट है इसको मैं नहीं हटा रहा हूं क्योंकि ये कोड में जरूरत होगी जब हम जेसन रिस्पॉन्स या दूसरे रिस्पॉन्स को रिटर्न करेंगे। तो अभी हमारे उपयोग में केवल ये वाला यूज स्टेटमेंट आने वाला है और कंट्रोलर का बेसिक वाला जो यूज स्टेटमेंट में वो आने वाला है। यहां तक हम पहुंच गए। अब हमको क्या करना है, यहां पर हम लोगों को रिस्पॉन्स क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाना है और जो भी मैसेज आपको देना है वो आप यहाँ पर HTML के अंदर पास कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जाता हूं और यहाँ पर मैं इस लाइन को लिख देता हूं। रिस्पॉन्स मेरे पास में है ही, तो मुझे दूसरा कोड लिखना है रिटर्न रिस्पॉन्स, जो कि ऑलरेडी लिखा हुआ है। इसको थोड़ा फॉर्मेट कर देता हूं कोड को मैं, और ये दो लाइन का कोड है। यहाँ आप वो पास कर देंगे जो HTML आपको रिटर्न करवाना है। अब मैं क्या करता हूं, अब मैं यहाँ पर जाता हूं और यहाँ पर मैं इसको क्लियर करता हूं और यहाँ पर मैं ड्रस सी आर करता हूं, है ना। ड्रस सी आर रन करना पड़ेगा। तो ड्रस सी आर रन करने के बाद में ये जो एरर है वो रिजॉल्व हो जानी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है यहाँ पर। ठीक है, तो हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से हम लोग एच टी एम एल केवल विदाउट थीम एच टी एम एल को रिटर्न करवा सकते हैं, जेसन में रिटर्न करवा सकते हैं और प्लेन टेक्स्ट में रिटर्न करवा सकते हैं। ड्रूपल का जो कोर का सेटअप है वो हमको क्लासेस देता है, हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, उस क्लास को इंक्लूड करेंगे और हमारा जो आउटपुट है वो उसको पास कर देंगे, तो उस फॉर्मेट में हमको जो रिटर्न रिस्पॉन्स है वो मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पर ये आउटपुट इसका आ रहा है, ये nothing but H T M L only, ये जो मैसेज है वो यहाँ पर आ रहा है। तो आप देख रहे हो कोई भी थीम नहीं आ रही, ना हेडर आया ना फुटर आया, कुछ भी नहीं आ रहा है। आपको देखने में पता नहीं चल रहा है कि ये ड्रुपल की साइट है, क्योंकि आमतौर पर क्या होता है कि ड्रुपल का हेडर, फुटर और थीम स्ट्रक्चर वो सब आता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया है कि केवल रिस्पॉन्स को रिटर्न करवाया बिना थीम के, बिना थीम के केवल हम लोगों ने एच टी एम एल रिस्पॉन्स को यहाँ पे रिटर्न किया है। तो अगर आपको आ, कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट है कि आपको केवल एच टी एम एल रिटर्न करवाना है और कुछ नहीं करवाना, तो आप इस तरीके से रिटर्न करवा सकते हैं कंट्रोलर के थ्रू।